भारत में फ्रांसीसी औपनिवेशिक शासन का विस्तार। इस प्रतिस्पर्धा के बावजूद फ्रांसीसी ईस्ट इंडिया कंपनी स्थानीय भारतीय शासकों के साथ लाभदायक व्यापारिक संबंध स्थापित करने में सफल रही। इसने अपने कर्मचारियों और स्थानीय साझेदारों के साथ उचित व्यवहार करने के लिए भी प्रतिष्ठा विकसित की। इन सभी कारकों ने भारत में फ्रांसीसियों के उदय में योगदान दिया। कंपनी की सफलता से भारत और ईस्ट इंडीज में फ्रांसीसी प्रभाव बढ़ गया। उन्होंने भारत में कई उपनिवेश और व्यापारिक चौकियाँ स्थापित कीं, जिससे भारत में फ्रांसीसियों का उदय हुआ। इनमें से सबसे महत्वपूर्ण पांडिचेरी था, जिसे 1674 में स्थापित किया गया था। अन्य फ्रांसीसी क्षेत्रों में करिकल, माहे, यानम और चंद्रनगर शामिल थे। ये क्षेत्र फ्रांसीसी अधिकारियों द्वारा शासित थे और काफी हद तक आत्मनिर्भर थे। फ्रांसीसी भारतीय संबंध। फ्रांसीसियों ने विशेषकर दक्षिण में भारतीय शासकों के साथ घनिष्ठ संबंध विकसित किए। उन्होंने व्यावसायिक विशेषाधिकारों के बदले में स्थानीय शासकों का समर्थन किया, जिससे भारत में फ्रांसीसियों का उदय हुआ। उन्होंने भारतीय रीति-रिवाजों और प्रथाओं को भी अपनाया, जिसमें उनकी सेनाओं में भारतीय सैनिकों का उपयोग भी शामिल था। भारत में फ्रांसीसियों के उदय का प्रभाव भारतीय समाज और संस्कृति पर भी पड़ा। उन्होंने तंबाकू और कॉफी जैसी नई फसलें पेश कीं और पश्चिमी चिकित्सा के उपयोग को बढ़ावा दिया। उन्होंने स्कूलों की भी स्थापना की और फ्रेंच भाषा की शुरुआत की। भारतीय राजनीति पर फ्रांसीसी प्रभाव। फ्रांसीसियों ने भारतीय राजनीति में, विशेषकर 18वीं शताब्दी में, महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। वे स्थानीय शासकों का समर्थन करते थे और अक्सर प्रतिद्वंद्वी गुटों के बीच मध्यस्थ के रूप में कार्य करते थे। उन्होंने व्यावसायिक विशेषाधिकारों के बदले में भारतीय शासकों को सैन्य सहायता भी प्रदान की। फ्रांसीसी विशेष रूप से कर्नाटक युद्धों में शामिल थे, जो दक्षिणी भारत में ब्रिटिश और फ्रांसीसी के बीच लड़े गए थे। फ्रांसीसियों ने कर्नाटक के शासक का समर्थन किया, जबकि अंग्रेजों ने उनके प्रतिद्वंद्वी का समर्थन किया। युद्धों का अंत अंग्रेजों के दक्षिणी भारत में प्रमुख शक्ति के रूप में उभरने के साथ हुआ। भारत में फ्रांसीसी क्षेत्र का पतन। भारत में फ्रांसीसी उपस्थिति में गिरावट आई। फ्रांसीसी ईस्ट इंडिया कंपनी को कुप्रबंधन और भ्रष्टाचार का सामना करना पड़ा और उसके मुनाफे में गिरावट आई। भारत में फ्रांसीसी क्षेत्रों की भी खराब सुरक्षा की गई थी और वे ब्रिटिश हमले के प्रति संवेदनशील थे।
भारत में फ्रांसीसी प्रभाव की गिरावट Decline of French influence in India in Hindi सात साल के युद्ध से तेज हो गई, जो 1756 से 1763 तक फ्रांस और ब्रिटेन के बीच लड़ा गया था। फ्रांसीसियों को भारत में कई हार का सामना करना पड़ा और उन्होंने अपने अधिकांश क्षेत्र अंग्रेजों के हाथों खो दिए। भारत में फ्रांसीसियों के उदय Rise of French in India in Hindi को 1763 में पेरिस की संधि द्वारा रोक दिया गया, जिसने सात साल के युद्ध को समाप्त कर दिया। संधि ने भारत में फ्रांसीसी क्षेत्रों को ब्रिटिशों को हस्तांतरित कर दिया और फ्रांसीसी केवल कुछ छोटे परिक्षेत्रों के साथ रह गए। भारत में फ्रांसीसी प्रभाव की विरासत अपने पतन के बावजूद फ्रांसीसियों ने भारत में एक स्थायी विरासत छोड़ी। पांडिचेरी की वास्तुकला और संस्कृति में फ्रांसीसी प्रभाव अभी भी देखा जा सकता है, जो उन्नीस सौ चौवन तक एक फ्रांसीसी उपनिवेश था। फ्रांसीसी ने कॉफी और तंबाकू जैसी नई फसलें भी पेश कीं, जो भारतीय कृषि का महत्वपूर्ण हिस्सा बन गई हैं। फ्रांसीसी भाषा और शिक्षा प्रणाली ने भी भारत पर प्रभाव छोड़ा। कई भारतीय स्कूल फ्रेंच को एक विदेशी भाषा के रूप में पढ़ाते हैं और भारत में फ्रेंच साहित्य और संस्कृति का अध्ययन जारी है। निष्कर्ष भारत में फ्रांसीसियों का उदय देश के इतिहास में एक महत्वपूर्ण अध्याय था। सत्रहवीं शताब्दी की शुरुआत में फ्रांसीसी व्यापारियों ने भारत में अपनी उपस्थिति स्थापित की, जो 18वीं शताब्दी में एक महत्वपूर्ण क्षेत्रीय और राजनीतिक उपस्थिति में बदल गई। 18वीं शताब्दी में अपने पतन के बावजूद फ्रांसीसियों ने वास्तुकला, संस्कृति और शिक्षा के रूप में भारत में एक स्थायी विरासत छोड़ी। भारत में फ्रांसीसियों के उदय The Rise of French in India in Hindi का भारतीय समाज और संस्कृति पर भी प्रभाव पड़ा। नई फसलें शुरू हुईं और पश्चिमी चिकित्सा को बढ़ावा मिला। फ्रांसीसियों ने भी स्थानीय शासकों का समर्थन किया और भारतीय राजनीति में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। कुल मिलाकर भारत में फ्रांसीसी प्रभाव देश के इतिहास में एक आकर्षक और जटिल अध्याय था जिसका अध्ययन और जश्न आज भी जारी है।